नमस्का दोस्तों किरती ओफिशल ब्लॉग में आपका बहुत बस्वागत है और आज हम बना रहे हैं बहुती शांदार सब्जी जो आयरवेदे गुणे से भरी हुई है बहुती तरह से ये लाबकारी है जो है सेमल की सब्जी यह है सेमल का फूल है जो की एंटी से भरपूर होता है और यह कमरदर्द के लिए बहुत ही फायदेमंद सब्जी रहती है जिनको अदिखतर कमर में दर्ड होता है वो इनका सेवन करते हैं और एसे विए सब्जी सभी एजगरूप के लिए बहुत अच्छी है पेट के डाइशन के लिए अच्छी रहती है और यह सेमल का फूल जो है कुछी समय में एक या दो महीने ही मार्केट में आता है तो अभी सर्दियों में भर पूरा रहा है इसका सेवन जरूर करें तो आई इसकी शुरुवात करते हैं हमने सेमल के फूल लिये थे उसको साफ करके दूल लिया था और इसके अंदर जो है कली निकलती है फूल की उसको निकाल देते हैं उसके उपर का जो ग्रीन पार्ट है वही हम बनाते हैं तो हमने इने काटकर त्यार कर लिया है और इसको बनाने के लिए जो है हमने प्याज लिया है कटा हुआ हरी प्या और इसमें जो है प्याज डालेंगे कुछ कटे हुई प्याज को जो है अच्छे से भूल लेंगे उसके बाद जो है इसमें हरा प्याज और हरी मिज को डाल देंगे हरा प्यास डालने के बाद इसमें हम मसाले डालेंगे और सेमल डालेंगे मसाले में सेमल डालकर अच्छे से चलाने हैं इन सब्जी बहुती कम पानी में बन जाती है और बहुती अच्छी होती कि इसमें एंटि उसरे नहीं हुआ नहीं कि हिसन गेशन को थैसेथ के तो जाह जो हैं है, जो हमें जल्दी बीमारं नहीं होने लेते हैं हमारी प्रत्रोद पंधा को बढ़ाते हैं और घुड़ के ताइस़ जो हैं, में हेल्ट के लिए वी तो सब्जियों को खाना चाहिए वैसे भी सीजनल फॉलाव सब्जियां जो है तेहत के लिए अच्छे होते हैं अब सब्जी को अच्छी से चला दिया है और इसमें हलका सा पानी और थोड़ा सा नमक डालके हम इसको ढग देते हैं बहुत ही कम पानी में सब्जी तयारो जाती हो और देखिए दोस्तों हमारी सेमल की सब्जी बनके विल्कुल तयार है यह बहुत ही टेस्टी लगती है एक बार इस रेसिपी को ट्राय जरूर करें थैंक्स फॉर वाचिंग लोही की कड़ाई में बनने के करण जो है इसका रंग थोड़ा काला सा हो जाता है नान इस्टिक में बनाएंगे तो पीली ही बनेगी थैंक्स फॉर वाचिंग